हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया। ओके, सो अभी तक सब लोग ने मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड पढ़ के खत्म किया कि नहीं खत्म किया? सबसे पहले वो बता दो। अगर वो खत्म हो गया है तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं एक बेहतरीन topic which is nothing but your chapter number 8 और जिसका नाम है sound. बहुत टाइम से तुम लोग बोल रहे थे सर sound आओ, और this is the last topic of your part 1 physics. यहां पे हम लोग तुम्हारा जो वेव वाला टॉपिक है ये खत्म कर देंगे। ओके, सो आज हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं sound. Okay, so my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। तो सब बुक और पेन लेके फटाक से बैठ जाओ। तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा sound चैप्टर। ओके, देखो sound में अगर हम लोग कहानी देखने जाए तो sound में हम लोग को पढ़ना है वेव के बारे में। किसके बारे में? वेव के बारे में। वेव क्या होता है थोड़ा दो मिनट बाद हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं, करने वाले हैं, उसका टेंशन मत लो। बट यहां पे सबसे पहले देख लो, यहां पे हम लोग के पास तीन टाइप के वेव होते हैं। एक है मैकेनिकल वेव, दूसरा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और तीसरा है मैटर वेव। अब ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है ना, ये हम लोग पढ़ने वाले हैं। तुम्हारा जो थर्टींथ चैप्टर है ना, थर्टींथ चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे, पूरा डिटेल पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होता है। तो यहां पे हम लोग इसका डिस्कशन नहीं करेंगे। ये तुम्हारा जो मैटर वेव है ना, मैटर वेव तुम लोग को ट्वेल्थ में है। ट्वेल्थ में एक चैप्टर है डुअल नेचर करके। डुअल नेचर में तुम लोग वहां पे समझोगे कि व्हाट इज मैटर वेव, क्यों मैटर वेव आया, ओके, कहानी कैसे आई मैटर वेव की, what is de Broglie hypothesis, सारी कहानी हम लोग समझेंगे वहां पे। तो ये जो दो टॉपिक है वो हम लोग डिस्कस नहीं करने वाले। यहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मैकेनिकल वेव। क्या डिस्कस करने वाले हैं? मैकेनिकल वेव। वो भी मैकेनिकल वेव में खास करके हम लोग डिस्कस करने वाले हैं sound. Sound is a longitudinal wave, मतलब मैकेनिकल वेव का भी दो पार्ट है, that is nothing but a longitudinal wave, वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ओके, क्लियर, समझ में आ गया? तो हम लोग मैकेनिकल वेव में भी sound डिस्कस करने वाले हैं। क्या डिस्कस करने वाले हैं? sound. बाकी ये दो चीज हम लोग डिस्कस करने वाले नहीं है। ये दोनों के दोनों चीज हम लोग कहां पे डिस्कस करेंगे? दोनों को दोनों चीज हम लोग डिस्कस करेंगे जब हम लोग ये वाला थर्टीन चैप्टर में डिस्कस करेंगे और ये वाला तुम्हारा ट्वेल्थ में डिस्कस करेंगे। क्लियर, समझ में आ गया एवरीवन? पक्का? चलो स्टार्ट करते हैं sound. sound की कहानी स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम लोग देखने जाएं तो व्हाट इज वेव? सबसे पहले वेव की बात करते हैं। देखो वेव क्या होता है, जनरली क्या होता है, एक मीडियम है। अब एक मीडियम में एक पार्टिकल ने डिस्टर्बेंस क्रिएट किया। ओके, अब जब पार्टिकल ने डिस्टर्बेंस क्रिएट किया तो ड्यू टू दैट डिस्टर्बेंस भाई क्या हुई, एनर्जी ट्रैवल हुई। एनर्जी क्या हुई, आगे बढ़ी। ओके, जैसे मान लो कि एक स्टिल वाटर है, ओके, एक शांत लेक है, उस शांत लेक में तुम क्या करते हो, तुम पत्थर फेंक देते हो। अब जैसे ही तुम पत्थर ड्रॉप करते हो तो वो पत्थर ने क्या किया, उस मीडियम में, वो जो पानी है वो मीडियम है एक, उस मीडियम में उसने डिस्टर्बेंस क्रिएट किया। ओके, डिस्टर्बेंस मतलब बोलते हैं ना, उस मीडियम के पार्टिकल को छेड़ दिया और ड्यू टू दैट भाई वो जो मीडियम है उसके जो पार्टिकल है वो वाइब्रेट करने लगे और वाइब्रेट करते करते उन्होंने वाइब्रेशन पास करना चालू कर दिया। ओके, अब यहां पे एक चीज का ध्यान देना कि भाई पार्टिकल मूव नहीं हो रहे, only the vibration is moving, only the energy is moving. Okay, तो व्हाट इज वेव? भाई wave is nothing but a disturbance in a medium. Wave is disturbance.
डिस्टर्बेंस का स्पेलिंग देख लेना, disturbance in medium in which, okay भाई, wave is the disturbance in a medium in which only energy, only energy, energy बोले तो किस फॉर्म में, वाइब्रेशन के फॉर्म में, only energy is transferred. Okay, wave is the disturbance in a medium in which only energy is transferred, only energy is transferred, not the particle, not the particle. भाई पार्टिकल मूव नहीं करते। ओके, मतलब मान लो कि यहां पे, यहां पे मैंने कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट किया तो डिस्टर्बेंस क्रिएट होके ऐसे वेव ट्रैवल हो गया, ये वेव है। अब यहां पे अगर तुम लोग देखोगे तो जो पार्टिकल है वो पार्टिकल खाली ऊपर नीचे हो रहा है। यहां के जो पार्टिकल हैं, यहां के जो पार्टिकल हैं, ये पार्टिकल ऊपर नीचे हो रहे हैं, ये पार्टिकल आगे नहीं जा रहा, ना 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 ना, उसकी खाली एनर्जी आगे जा रही है। अब ये पार्टिकल ऊपर नीचे हो रहा है, फिर उसके बाद वाला पार्टिकल ऊपर नीचे हो रहा है, उसके बाद वाला पार्टिकल ऊपर नीचे हो रहा है। बात समझ आ रहा? वो पार्टिकल, ये जो ए पार्टिकल है, ये ए पार्टिकल वहीं पे भी है, बी पार्टिकल वहीं पे है, सी पार्टिकल वहीं पे है, ये वहीं पे ऑसिलेट कर रहे हैं। हाँ, बस क्या हो रहा है, वो जो एनर्जी है वो एनर्जी आगे बढ़ रही है। ओके, वो जो एनर्जी है वो एनर्जी आगे बढ़ रही है, और जब वो एनर्जी आगे बढ़ रही है तो वो आगे वाले पार्टिकल को भी डिस्टर्ब कर रही है, डिस्टर्ब कर रही है। तो इसी कंटिन्यूअस फॉर्म को, इट is continuous chain को क्या बोला जाता है, वेव बोला जाता है। क्या बोला जाता है, वेव बोला जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन सबको, पक्का? ओके, क्लियर हुआ वेव क्या होता है? ओके, अगर हम लोग को देखना है, मान लो कि तुमको ऑब्जर्व करना है कि पार्टिकल मूव करता है कि नहीं करता है, तो let us consider एक धागा ले लेते हैं। फिलहाल तो अपने पास धागा नहीं है, हमारे पास एक वायर है। ओके, ये माइक का वायर है। यहां पे मान लो कि मैंने एक मार्कर लगाया, व्हाइट कलर का मार्कर लगाया। अब मैं ऐसा वेव वेव कर रहा हूं। ओके, this is, यहां पे वेव ट्रैवल हो रहा है। अब जब मैं इसको रोक दूंगा तो ये जो व्हाइट कलर का यहां पे मार्क है ये कहां पे रहेगा, वहीं पे रहेगा कि आगे बढ़ चुका होगा? जरा सोचो, सोचो, कमेंट में इसका आंसर दो। ओके, वीडियो पॉज करो, कमेंट में इसका आंसर दो कि वो पार्टिकल कहां पे होगा, वो पार्टिकल वहीं पे होगा कि वो पार्टिकल आगे बढ़ चुका होगा? ऑब्वियस सी बात है, तुम्हारा आंसर होगा कि सर वो पार्टिकल वहीं पे होगा। इसका मतलब वहां पे वो पार्टिकल मूव नहीं कर रहा, वहां पे वो मार्कर मूव नहीं कर रहा, खाली एनर्जी मूव कर रही है। तो जब एनर्जी मूव करती है ना, that is nothing but a wave, that is nothing but a wave. Clear, बात समझ में आ गया एवरीवन? पक्का समझ में आ गया टॉपिक? चलो बहुत बढ़िया। ओके, सो जैसा कि मैंने बताया कि भाई दो तरह के वेव हैं यहाँ पे। ओके, मैकेनिकल वेव है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, और हमारे पास मैटर वेव है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव अपने को बहुत बाद में पढ़ना है, मैटर वेव अपने को बहुत बाद में पढ़ना है। फिलहाल अपने को आज डिस्कशन करना है किसके बारे में, मैकेनिकल वेव के बारे में। किसके बारे में? मैकेनिकल वेव के बारे में। ओके, तो मैकेनिकल वेव के बारे में डिस्कशन करेंगे हम लोग, मैकेनिकल वेव के बारे में डिस्कशन करेंगे। देखो क्या होता है मैकेनिकल वेव।
हाँ, यहाँ पे मैंने पहले वो चार्ट बना दिया, फिर ये चार्ट बनाया। ओके, तो मैकेनिकल वेव के बारे में डिस्कशन करने से पहले हमको उसका कुछ बेसिक समझना पड़ेगा कि भाई वेव में क्या बेसिक स्टफ्स होते हैं, क्या उसकी प्रॉपर्टी होती है, क्या उसका एम्पलीट्यूड होता है, क्या वेवलेंथ होता है, क्या पीरियड होता है, क्या फ्रीक्वेंसी होता है, वेलोसिटी क्या होता है, फेज क्या होता है, वेव नंबर क्या होता है। यहाँ पे एक और चीज आएगा, वेव नंबर या फिर वेव कांस्टेंट। तो ये सारा चीज हमको समझना है, ये सारा चीज हमको समझना है। कैसे समझेंगे जरा देखो। एम्पलीट्यूड का मतलब क्या होता है? एम्पलीट्यूड तुम लोग ने बहुत बार सुना रहेगा, बहुत बार पढ़ चुका रहेगा। देखो एम्पलीट्यूड का मतलब होता है कि भाई पार्टिकल अपने मीन पोजीशन से कितना दूर तक जा सकती है, मतलब द मैक्सिमम डिस्टेंस और the maximum displacement can particle travel from its mean position. Okay, मान लो कि अगर यहां पे एक वेव है, अब ऐसा वेव है ये, ओके, दिस इज द तुम्हारा ट्रांसवर्स वेव। क्या होता है ट्रांसवर्स वेव, हम लोग डिस्कस करेंगे। मान लो अगर ये वेव है, अब मान लो यहां पे तुम्हारा पार्टिकल है, तो ये पार्टिकल मैक्सिमम कितना दूर जा सकता है? देखो मैक्सिमम पार्टिकल यहां से यहां तक जा सकता है, मतलब ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है पार्टिकल की। अब ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट जो पार्टिकल की है ना, that is called as amplitude. उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं हम लोग amplitude. The maximum displacement of the particle from its mean position. भाई मीन पोजीशन से वो ज्यादा से ज्यादा कितना दूर जा सकता है? तो मीन पोजीशन से ज्यादा से ज्यादा ये इतना दूर जा सकता है। This is nothing but amplitude. उसको क्या बोलते हैं? Amplitude. Next is wavelength. What is wavelength? भाई देखो वेवलेंथ होता है कि मान लो ये तुम्हारा एक क्रस्ट है और ये तुम्हारा एक क्रस्ट है, इसको क्रस्ट बोलते हैं और इसको ट्रफ बोलते हैं, इसको क्रस्ट बोलते हैं, इसको ट्रफ बोलते हैं। तो ये क्रस्ट हो गया, ये ट्रफ हो गया। तो अगर हम लोग यहां पे देखने जाएं कि भाई ऐसा वेव ट्रैवल कर रहा है, तो दो क्रस्ट या फिर दो ट्रफ के बीच में जो डिस्टेंस होता है ना, that is called as wavelength. उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं वेवलेंथ। और उसको रिप्रेजेंट किया जाता है लैम्बडा से। किससे रिप्रेजेंट किया जाता है? लैम्बडा से रिप्रेजेंट किया जाता है। याद रखना, what is wavelength? The distance between two successive crust या फिर the distance between two successive trough. Okay, adjacent crust और एडजेसेंट ट्रफ के बीच का जो डिस्टेंस होता है ना, that is nothing but a wavelength. और उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं लैम्बडा से। और ये बहुत छोटा होता है, तो छोटे यूनिट के लिए ना कभी कभी हम लोग यूज करते हैं रिप्रेजेंट करने के लिए। देखो ऐसे तो लेंथ है, लेंथ को हम लोग मेजर कर रहे हैं किसमें? मीटर में, बट यहाँ पे ये बहुत छोटा होता है। सिंस ये बहुत छोटा होता है तो हम लोग इसको मेजर करते हैं आर्मस्ट्रॉन्ग में। किसमें मेजर करते हैं? आर्मस्ट्रॉन्ग में। तो यहाँ पे क्या मिलेगा मेरे को? यहाँ पे मिलेगा मेरे को कि भाई वन आर्मस्ट्रॉन्ग बराबर होता है ten raise to minus ten metre. ये चीज कहीं पे नोट डाउन कर लेना और दिमाग में बैठा लेना कि भाई वन आर्मस्ट्रॉन्ग किससे बराबर होता है? वन आर्मस्ट्रॉन्ग बराबर होता है ten raise to minus ten metre से। What is wavelength? Wavelength is nothing but a distance between two successive crest या फिर टू सक्सेसिव ट्रफ। क्लियर? बात समझ में आ गया? नेक्स्ट इज पीरियड। ओके, उसको पीरियड बोल लो या फिर उसको टाइम पीरियड बोल लो, द सेम थिंग।
देखो टाइम पीरियड का डेफिनेशन ऑलरेडी हम लोग ने डिस्कस किया हुआ है कि भाई आ, कोई भी फिनोमिना हो रहा है या फिर कोई भी मोशन हो रहा है, तो अगर मोशन, अगर मोशन क्या कर रहा है, एक, एक मोशन कंप्लीट कर रहा है जितने टाइम में, that is called as time period. मतलब भाई ये जो वेव है, ये वेव को एक वेव कंप्लीट करने में, एक वेव कंप्लीट करने में कितना टाइम लग रहा है, that is called as time period. The time taken by the wave, the time taken by the particle to complete one path, one complete wave, one complete vibration, one complete oscillation, okay, doesn't matter वो वन क्या है, बट वो अगर कंप्लीट कर रहा है तो उस समय जो उसको टाइम लगेगा that is called as time period. और हमको पता है टाइम पीरियड हमेशा क्या होता है, फ्रीक्वेंसी का रेसिप्रोकल होता है। क्या होता है टाइम पीरियड? टाइम पीरियड हमेशा फ्रीक्वेंसी का रेसिप्रोकल होता है। तो इसलिए जब हम लोग फ्रीक्वेंसी डिफाइन करते हैं ना, इसको उसके उल्टे तरीके से डिफाइन करते हैं। फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है भाई, the number of oscillation per unit time. मतलब एक यूनिट टाइम में कितना नंबर ऑफ ऑसिलेशन हो रहा है। मान लो कि एक सेकंड में कितना वेव बन रहा है, that is called frequency, that is called frequency. भाई एक सेकंड में कितना वेव बन रहा है, ओके, उसको हम लोग फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। और फ्रीक्वेंसी क्या होता है, फ्रीक्वेंसी टाइम पीरियड का उल्टा होता है। क्लियर, बात में आ गया। ये इसका यूनिट अगर देखने जाओगे तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड का यूनिट सबको पता है, टाइम का यूनिट होता है सेकंड और फ्रीक्वेंसी का यूनिट होता है हर्ट्ज। फ्रीक्वेंसी को हर्ट्ज में मेजर करते हैं, कभी-कभी आरपीएस में मेजर करते हैं, कभी-कभी आरपीएम में मेजर करते हैं। और अगर एंगुलर फ्रीक्वेंसी आ गई, ओमेगा आ गया, तो ओमेगा का फॉर्मूला हो जाता है that is 2 pi N. ये हम लोग ने ऑलरेडी फर्स्ट चैप्टर में डिस्कस किया हुआ है। ओमेगा का फॉर्मूला क्या हो जाता है, ओमेगा का फॉर्मूला हो जाता है 2 pi N, that is nothing but by relation between angular frequency and, uh, तुम्हारा फ्रीक्वेंसी। ये तुम्हारा एंगुलर फ्रीक्वेंसी है। इसको कभी-कभी हम लोग एंगुलर वेलोसिटी भी बोलते हैं। जब हम लोग ट्वेल्थ में जाएंगे, हम लोग रोटेशनल डायनामिक्स पढ़ेंगे ना, तो रोटेशनल डायनामिक्स में इसको हम लोग बोलते हैं एंगुलर वेलोसिटी। तो एंगुलर वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है 2 पाई एन, या फिर हम लोग ऐसे ही समझ सकते हैं that is 2 pi N के जगह क्या लिख सकते हैं, एन के जगह हम लोग लिख सकते हैं एफ, क्योंकि बहुत जगह क्या होता है एफ यूज होता है, तो एफ लिख देते हैं 2 पाई एफ। 2 पाई एन रखो या फिर एफ रखो, भाई एन और एफ दोनों के दोनों क्या है, दोनों के दोनों फ्रीक्वेंसी है यहाँ पे। क्लियर, बात समझ आ गई एवरीवन, पक्का? ओके। नेक्स्ट is velocity, और जिसको हम लोग बोलते हैं वेव वेलोसिटी। तो वेव वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है that is v is equals to F lambda. F बोले तो फ्रीक्वेंसी और लैम्बडा बोले तो वेवलेंथ। तो यहां पे याद रखना कि भाई जो वेलोसिटी का फॉर्मूला होगा ना फॉर the wave, तो वेव के लिए वो वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है that is v is equals to F lambda. F बोले तो फ्रीक्वेंसी, लैम्बडा बोले तो वेवलेंथ, याद रखना। ओके, ये वेलोसिटी है, इसके यूनिट में कोई चेंजेस नहीं आएगा, कहानी में कोई चेंजेस नहीं आएगा। बट यहां पे क्या होता है भाई, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होता है ना, ध्यान से समझने की कोशिश करो, ये एक्चुअल आता कहां से। देखो वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है कि भाई डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, अब एक डिस्प्लेसमेंट बोले तो लैम्बडा, भाई एक वेव बोले तो एक वेव का लेंथ कितना होता है, लैम्बडा। और एक लैम्बडा को कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम लगता है, that is time period. And what is one by time, one by time is nothing but frequency, इसलिए वहां पे एफ आ जाता है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं भाई एफ इंटू लैम्बडा। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या हो जाता है, वेलोसिटी का फॉर्मूला हो जाता है that is F by lambda, F by lambda, sorry F lambda, क्या हो जाता है, F lambda, V is equals to F lambda. Clear, बात समझ आ गया। Next is phase. Phase क्या होता है, फेज बोले तो भाई इनिशियली वो किससे स्टार्ट हो रहा है, मतलब इनिशियली उसका पोजीशन क्या है। जैसे ये वेव है, ये साइन वेव है, अगर तुम लोग बेसिक मैथमेटिक्स तुम लोग पढ़ते रहोगे तो तुमको समझ में आएगा कि भाई ये साइन वेव है। Since it is a sine wave, since it is a sine wave, ये एक साइन वेव है, तो यहां पे जो पार्टिकल है वो इनिशियली जीरो फेज एंगल पे है, मतलब वो इनिशियली जीरो पे है, उसने कोई एंगल नहीं ट्रैवल किया है। बट अगर यहीं पे मैं कॉस वेव देखूं तो कॉस वेव ऐसा कुछ होता है, मतलब यहां पे देखो कॉस ने ऑलरेडी वन चल दिया है, मतलब उसको जीरो आने के लिए पाई बाय टू एक्स्ट्रा चलना पड़ेगा। तो भाई दोनों के बीच में डिफरेंस, मतलब साइन और कॉस के बीच में जो फेज एंगल का डिफरेंस है ना वो पाई बाय टू का है। तो फेज एंगल क्या बताता है भाई, फेज एंगल बनाता बताता है कि इनिशियली वो किस स्टेट पे है, इनिशियली वो किस स्टेट पे है और कितना एंगल वो चल चुका है। मतलब अगर कोई मेरे को बोलता है साइन 90, तो वो कितना एंगल चल चुका है, 90 एंगल चल चुका है, 90 बोले तो sine pi by pi by two चल चुका है वो। तो that is nothing but a phase, that is nothing but a phase. Next wave number, wave number क्या होता है, wave number is nothing but a constant है, that is also called as wave constant, जिसको हम लोग के से रिप्रेजेंट करते हैं, which is given by 2 pi by lambda, which is given by k is equals to 2 pi by lambda. These are the basic information, ये सारे के सारे बेसिक इंफॉर्मेशन है, ये सारे के सारे बेसिक इंफॉर्मेशन अगर तुमको समझेंगे तो ही तुमको वेव की कहानी समझेंगी। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन ध्यान से समझने की कोशिश करो, ओके। ये बेसिक इंफॉर्मेशन ध्यान से ध्यान से पढ़ने की और ध्यान से समझने की कोशिश करो। ये बेसिक इंफॉर्मेशन समझ गया, कहानी खत्म, वहीं पे चीजें तुमको क्लियर हो जाएंगी, वहीं पे चीजें तुमको समझ में आ जाएंगी। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? आगे बढ़े। अगर if you want to take a screenshot और नोट डाउन करना है तो तुम लोग कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट आ जाते हैं मैकेनिकल वेव। ओके देखो मैकेनिकल वेव क्या होता है भाई, ऐसा वेव जिसको मटेरियल मीडियम चाहिए, सबसे कंपलसरी कंडीशन है, ऐसा वेव जिसको मटेरियल मीडियम चाहिए, सिर्फ मीडियम नहीं मटेरियल। मटेरियल मीडियम बोले तो भाई उसके अंदर कोई तो कोई मीडियम में मटेरियल होना चाहिए, जैसे गैस हो गया, सॉलिड हो गया, लिक्विड हो गया, इसके अंदर कोई ना कोई मटेरियल प्रेजेंट होता है। जैसे वैक्यूम, भाई वैक्यूम ऐसा मीडियम है जहां पे कोई भी मीडियम, कोई भी मटेरियल प्रेजेंट नहीं है, तो वहां पे मैकेनिकल वेव कभी भी ट्रैवल नहीं हो सकता, प्रोपोगेट नहीं हो सकता। तो अगर तुमको मैकेनिकल वेव को प्रोपोगेट कराना है तो उसको मटेरियल मीडियम चाहिए ही चाहिए।
इसलिए उसको मटेरियल वेव भी बोला जाता है। ओके, मैकेनिकल वेव को मटेरियल वेव भी बोला जाता है, क्योंकि भाई उसको प्रोपोगेट होने के लिए क्या चाहिए, मटेरियल मीडियम चाहिए। अब on the basis of two type of propagation, भाई उसको ट्रांसवर्स वेव और लॉन्गिट्यूडनल वेव में डिफाइन किया गया है, और दोनों का डेफिनेशन समझना, ध्यान से समझना। देखो ट्रांसवर्स वेव क्या होता है, जब तुम्हारा डिस्टर्बेंस, जब तुम्हारा डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन, ये तुम्हारा डिस्टर्बेंस है, यहां पे तुम्हारा डिस्टर्बेंस है और यहां पे तुम्हारा प्रोपोगेशन है, ये तुम्हारा डिस्टर्बेंस है और ये तुम्हारा प्रोपोगेशन है। मतलब मैं किसी बॉडी को ऐसे डिस्टर्ब कर रहा हूं और वो प्रोपोगेट हो रहा है इस डायरेक्शन में। जैसे मान लो कि ये है, देखो मैं इसको ऐसे डिस्टर्ब कर रहा हूं, इस डायरेक्शन में डिस्टर्ब कर रहा हूं, बट ये प्रोपोगेट क्या हो रहा है, ये किस डायरेक्शन में प्रोपोगेट हो रहा है, इस डायरेक्शन में प्रोपोगेट हो रहा है। तो जब बॉडी डिस्टर्ब इस डायरेक्शन में हो रहा है और प्रोपोगेट इस डायरेक्शन में हो रहा है, डिस्टर्ब इस डायरेक्शन में हो रहा है और प्रोपोगेट इस डायरेक्शन में हो रहा है, मतलब दोनों के बीच में एंगल देखो क्या बन रहा है, 90, मतलब दोनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर हैं। जब डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन एक दूसरे से परपेंडिकुलर हो जाते हैं, that wave is called as transverse wave. उसको क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स वेव। और इसके अंदर क्रस्ट और ट्रफ का फॉर्मेशन होता है। इसके अंदर क्या होता है, क्रस्ट और ट्रफ का फॉर्मेशन होता है। ऐसे भाई ये वाले पार्ट को तुम लोग क्रस्ट बोलते हो और ये वाले पार्ट को तुम लोग ट्रफ बोलते हो। ये वाले पार्ट को तुम लोग क्रस्ट बोलते हो, ये वाले पार्ट को तुम लोग ट्रफ बोलते हो। ओके, द बेसिक फंडा। ओके, मतलब जब कभी भी ट्रांसवर्स वेव किसी मीडियम में ट्रैवल करेगा तो वो मीडियम को दो पार्ट में डिवाइड करेगा। One part is your crust का part and one part is your trough का पार्ट। ओके, मतलब जब कभी भी कोई भी ट्रांसवर्स वेव ट्रैवल करता है तो वो ट्रांसवर्स वेव हमेशा मीडियम को दो पार्ट में डिवाइड करता है। एक पार्ट हो जाता है तुम्हारा क्रस्ट और एक पार्ट हो जाता है तुम्हारा ट्रफ। ओके, क्लियर, बात समझ में आया what is transverse wave. Longitudinal wave की कहानी क्या होगी, देखो लॉन्गिट्यूडनल वेव की कहानी दोनों पैरेलल हो जाएंगे, मतलब डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन। मान लो कि तुम्हारा डिस्टर्बेंस है ये और इसी डायरेक्शन में तुम्हारा प्रोपोगेशन हो जाएगा। ओके, मतलब डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में हो जाएंगे। मान लो कि जैसे स्प्रिंग, अब स्प्रिंग मैंने ऐसे दबाया, मतलब मैंने उसको ऐसे डिस्टर्ब किया, और जब हाथ हटाया तो मोशन भी उसका उसी डायरेक्शन में हुआ, मतलब जिस डायरेक्शन में उसका डिस्टर्बेंस था उसी डायरेक्शन में उसका मोशन हुआ। That wave is called as longitudinal wave. Okay, that wave is called as longitudinal wave. अगर तुम लोग इसका एग्जांपल देखने जाओ तो स्ट्रिंग वाइब्रेशन, ओके, जो स्ट्रिंग वाइब्रेशन होता है वो बहुत बेहतरीन एग्जांपल है इसका। स्ट्रिंग वाइब्रेशन, स्ट्रिंग जो वाइब्रेट करता है वो ट्रांसवर्स वेव में वाइब्रेट करता है, यस और नो? ओके, स्ट्रिंग वाइब्रेशन भाई ऐसे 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 वेव बनाता है, ऐसे ऐसे वेव बनाता है। तुम लोग देखो एक रस्सी को लेकर ऐसे ऐसे करो, ऐसे ऐसे वेव बनाएगा, क्रस्ट और ट्रफ बनाएगा। लॉन्गिट्यूडनल वेव का सबसे बेहतरीन एग्जांपल है sound वेव, जो कि हम लोग पूरे चैप्टर में यही डिस्कस करने वाले हैं। क्या डिस्कस करने वाले हैं? Sound wave. ओके भाई, sound wave is a longitudinal wave. मतलब क्या होता है कि जिस डायरेक्शन में मैं डिस्टर्बेंस दे रहा हूं उसी डायरेक्शन में क्या हो रहा है, उसी डायरेक्शन में वो प्रोपोगेट हो रहा है। मतलब मान लो मैंने कुछ बोला हेलो, तो हेलो मैंने बोला तो मेरे मुंह से हेलो निकला, मतलब मैंने क्या किया, अपने आसपास के पार्टिकल को डिस्टर्ब किया। कौन सी फ्रीक्वेंसी? हेलो की फ्रीक्वेंसी। अब वो पार्टिकल क्या करेंगे, डिस्टर्ब करेंगे, नेक्स्ट वाले को डिस्टर्ब करेंगे, नेक्स्ट वाले को डिस्टर्ब करेंगे, ऐसे करते करते तुम्हारे कान तक जाएंगे। अब तुम्हारे कान में ईयर ड्रम को जाके डिस्टर्ब करेंगे और ईयर ड्रम क्या करेगा, वाइब्रेट करेगा, वो ब्रेन के पास जाएगा और ब्रेन को बोलेगा भाई कोई तो वाइब्रेशन हुआ है। कौन सा वाइब्रेशन हुआ है? वो बोलेगा अरे हेलो का वाइब्रेशन हुआ है। तो तुमको समझ में आएगा अच्छा सामने वाले ने हेलो बोला ऐसा। अब ये बहुत फास्ट प्रोसेस है, बहुत फास्ट प्रोसेस है। जैसे मैंने बोला हेलो, तुमको सुनाई दिया हेलो, ओके, बट ये क्या है, ये वाइब्रेशन पास हो रहा है और किस डायरेक्शन में पास हो रहा है भाई, जिस डायरेक्शन में डिस्टर्बेंस है ना उसी डायरेक्शन में क्या हो रहा है, प्रोपोगेशन हो रहा है। और जब कभी भी डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन पैरेलल हो तो उस वेव को क्या बोला जाता है, लॉन्गिट्यूडनल वेव बोला जाता है। क्या बोला जाता है, लॉन्गिट्यूडनल वेव बोला जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गया? Example will be a sound wave, the best example. Okay, अब यहां पे देखें तो यहां पे जो प्रोपोगेशन होता है ना, तो उसमें दो आ, जो मीडियम है वो दो पार्ट में डिवाइड होते हैं। वो क्रस्ट और ट्रफ नहीं होता, वो होता है compression and rarefaction. Okay, मतलब मान लो इसको ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, ये कंप्रेशन है, फिर थोड़ा दूर दूर हो जाएगा ये रेयरफैक्शन, फिर ये हो जाएगा कंप्रेशन, फिर हो जाएगा रेयरफैक्शन, ऐसा। ओके, तो यहां पे अगर हम लोग देखने जाए, ओके, तो ये वाले पार्ट को देखो, ये वाला पार्ट तुम्हारा रिप्रेजेंट कर रहा है कंप्रेशन, ये वाला पार्ट रिप्रेजेंट कर रहा है रेयरफैक्शन, फिर कंप्रेशन, फिर रेयरफैक्शन। मतलब जो वेव है वो एक्चुअल में ऐसे ट्रेवल हो रही है, compression rarefaction, okay, compression rarefaction, compression rarefaction, compression rarefaction, और ऐसे करते करते वो आगे जा रही है। जैसे तुम लोग ने देखा रहेगा अर्थ, इसको इसको क्या बोलते हैं, अर्थवर्म, अर्थवर्म बोलते हैं ना, हाँ, अर्थवर्म कैसे ट्रैवल करता है, कंप्रेस करता है फिर एक्सपांड होता है, कंप्रेस करता है फिर एक्सपांड होता है। That is nothing but a longitudinal wave का एग्जांपल। भाई कंप्रेशन हुआ फिर एक्सपांशन हुआ, कंप्रेशन हुआ फिर एक्सपांशन हुआ, ओके, उसी तरह वो चलता है। ओके, अब यहां पे क्या होता है अगर हम लोग देखने जाएं तो कुछ प्रॉपर्टीज है भाई ट्रांसवर्स वेव में। ट्रांसवर्स वेव में फॉर्मेशन कैसे होता है, क्रस्ट और ट्रफ का। यहां पे फॉर्मेशन क्या होता है, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का। रेयरफैक्शन बोले तो एक्सपांशन, रेयरफैक्शन बोले तो एक्सपांशन। तो यहाँ पे कंप्रेशन और रेयरफैक्शन आ रहा है, बराबर। यहाँ पे क्या हो रहा है भाई, मीडियम को दो पार्ट में डिवाइड किया जा रहा है, that is crust and trough. यहां पे क्या हो रहा है, मीडियम को दो पार्ट में डिवाइड किया जा रहा है, that is compression and rarefaction. हाँ या ना। यहां पे क्या होता है अगर हम लोग देखने जाएं तो डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन परपेंडिकुलर होते हैं। यहां पे डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं, बराबर। ओके, देखो ट्रांसवर्स वेव क्या है मालूम है? ट्रांसवर्स वेव सिर्फ ट्रैवल करता है सॉलिड में, ओके, और on the surface of liquid, और on the surface of liquid. Longitudinal wave तुम्हारा सॉलिड में भी ट्रैवल कर सकता है, लिक्विड में भी ट्रैवल कर सकता है और गैस में भी ट्रैवल कर सकता है। बट ये जो ट्रांसवर्स वेव है ना, ये सिर्फ सॉलिड में ट्रैवल कर सकता है, और अगर लिक्विड में ट्रैवल करेगा तो भी सरफेस पे ट्रैवल करेगा, उसके अंदर नहीं ट्रैवल कर पाएगा। जैसे समुद्र में, समुद्र में जब आ, ये आता है, टाइड्स आते हैं, तो उसके सरफेस पे टाइड्स दिखते हैं हमको, समुद्र के अंदर हमको टाइड्स नहीं दिखते, बात समझ में, लहर नहीं दिखते, लहर हमको सरफेस पे दिखते हैं। मतलब जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है वो लिक्विड में सरफेस पे ट्रैवल हो सकता है, ओके, उसके बाउंड्रीज पे ट्रैवल हो सकता है। क्लियर, बात समझ आ रही है? These are the properties, ये जो हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं ना, ये प्रॉपर्टीज डिस्कशन कर रहे हैं। यहां पे अगर हम लोग देखने जाए तो ट्रांसवर्स वेव में मीडियम का प्रेशर और डेंसिटी चेंज नहीं होता, क्योंकि यहां पे क्रस्ट और ट्रम फॉर्म हो रहा है भाई, यहां पे प्रेशर और डेंसिटी कोई भी चेंज नहीं होता, बट यहां पे चेंज हो जाता है because compression और रेयरफैक्शन हो रहा है। भाई ड्यूरिंग कंप्रेशन प्रेशर मैक्सिमम हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? कंप्रेस्ड हो रहा है ना, कोई भी चीज को कंप्रेस करोगे तो प्रेशर क्या हो जाता है? प्रेशर बढ़ जाता है, बराबर। अब कंप्रेस करोगे तो प्रेशर क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। एक्सपांड करोगे तो प्रेशर क्या हो जाता है? रिलीज हो जाता है, बराबर। तो यहां पे क्या होता है, जो मीडियम है वो मीडियम का pressure as well as density दोनों क्या होता है? चेंज होता है, दोनों क्या होता है? चेंज होता है in the case of longitudinal wave, in the case of longitudinal wave. Clear, बात समझ में आ रहा है? ये सारे के सारे अच्छे से नोट्स बना लेना भाई, what is transverse wave, what is longitudinal wave. हम लोग थियरी टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, ओके। अब थियरी तुमको लिखना भी है तो थियरी लिखने के लिए तुमको नोट्स बनाना जरूरी है, ओके। और खुद के नोट्स खुद बनाया करो, ये चीज मैंने हर बार बोला है, क्योंकि जब तुम लोग खुद के नोट्स खुद बनाओगे तो ऑब्वियसली वो अलग फर्क पड़ेगा और तुमको वो चीज बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? ट्रांसवर्स वेव समझ में आया सबको? लॉन्गिट्यूडनल वेव समझ में आया सबको? आगे कहानी देखें, हम्म, चलो नेक्स्ट कहानी is mathematical expression of wave. भाई वेव को मैथमेटिकली कैसे एक्सप्रेस करते हैं, ओके, कैसे वेव को बताते हैं कि भाई ये इक्वेशन वेव का। जैसे तुम लोग लाइन का इक्वेशन पढ़ते हो, लाइन का इक्वेशन क्या पढ़ते हो? y is equal to mx plus c, maths में पढ़ते हो ना, y is equal to mx plus c। Circle का इक्वेशन पढ़ते हो, यस और नो? वैसे ये वेव का इक्वेशन है, मतलब this equation represent the equation of wave. मतलब अगर कोई भी कोई भी वेव अगर ये इक्वेशन को फॉलो करेगा तो वो वेव बन जाएगा, ओके। कोई भी अगर मोशन ये इक्वेशन को फॉलो करेगा तो वो वेव बन जाएगा। उसको मैथमेटिकली समझने के लिए ये इक्वेशन हम लोग ने ये किया है, डिराइव किया है। तो क्या होता है देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे बोला गया है कि भाई y is a function of x and t, मतलब y बोले तो डिस्प्लेसमेंट किसका भाई, पार्टिकल का। पार्टिकल इस डायरेक्शन में वाइब्रेट हो रहा है और वेव इस डायरेक्शन में ट्रैवल हो रहा है, बराबर। ये x हो गया।
तो तुम्हारा जो y है it is a function of x and t, मतलब वो टाइम का भी फंक्शन है और वो x displacement का भी फंक्शन है। What is x displacement? X displacement is nothing but a displacement of wave. What is y displacement? Y displacement is nothing but a displacement of particle. Okay, so it is a function of a sin kx minus omega t plus phi, where k is nothing but, k को हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको हम लोग बोलते हैं वेव नंबर। अगर तुमको याद होगा तो यहां पे हम लोग ने देखा है, देखो वेव नंबर या फिर वेव कांस्टेंट। ओके, k को क्या बोला जाता है? वेव नंबर या फिर wave constant. What is x? X is nothing but the displacement of wave, okay, in x direction, in x direction. What is omega? Omega को हम लोग बोलते हैं एंगुलर फ्रीक्वेंसी या फिर इसको बोलते हैं एंगुलर वेलोसिटी, दोनों सेम चीज है। रोटेशनल मोशन की जब हम बात करते हैं तो वहां पे हम लोग एंगुलर वेलोसिटी पढ़ते हैं, जब हम लोग वेव की बात करते हैं तो वहां पे हम लोग एंगुलर फ्रीक्वेंसी पढ़ते हैं। ओके, क्लियर बात समझ में आ गई everyone? Okay, what is t? T is nothing but time. What is phi? Phi is nothing but a phase. और ऑलरेडी ये सब चीजें हम लोग ने डिस्कस कर लिया है। ओके, अगर पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है तो इक्वेशन क्या बनता है? y is equals to x comma t a sin k x minus omega t plus phi, मतलब वो फंक्शन है किसका? साइन का फंक्शन है, मतलब वो साइन वेव जैसा दिखेगा। और ए क्या है? ए है मेरा एम्पलीट्यूड। ए क्या है? ए है एम्पलीट्यूड, ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर दिया है। बट अगर नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है तो नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में यही जो नेगेटिव है ना ये प्लस बन जाता है, ये जो माइनस है ना यहाँ पे क्या हो जाता है? प्लस हो जाता है। ये जो माइनस है यहाँ पे क्या कन्वर्ट हो जाता है? प्लस कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि नेगेटिव डायरेक्शन में है तो नेगेटिव में ऑलरेडी नेगेटिव है तो एक और नेगेटिव आ जाता है, that become plus, that become plus. तो सेम ही इक्वेशन है भाई, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में और नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में सेम ही इक्वेशन है, बस फर्क किसका है? फर्क है तुम्हारे आ, इसका नेगेटिव और पॉजिटिव का। याद रखना पॉजिटिव डायरेक्शन के लिए ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, that is minus. अब नेगेटिव डायरेक्शन में क्या हो जाएगा? माइनस ऑफ माइनस, और माइनस ऑफ माइनस क्या होता है? माइनस ऑफ माइनस प्लस होता है, तो यहां पे प्लस आ जाता है। क्लियर बात समझ आ गई? ये दोनों स्टैंडर्ड इक्वेशन है, याद रखना, दोनों के दोनों स्टैंडर्ड इक्वेशन है और बहुत कामगार इक्वेशन है। यहाँ पे हम लोग ज्यादा यहाँ पे तो काम नहीं है, बट ट्वेल्थ में बहुत काम है। जब हम लोग सुपरपोजिशन ऑफ वेव पढ़ेंगे ना तो वहां पे बहुत बड़ा डिस्कशन है इसके ऊपर, बहुत बेहतरीन तरीके से डिस्कशन है इसके ऊपर। क्लियर बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का? ओके, समझ में आया मैथमेटिकल एक्सप्रेशन क्या होता है, कैसे लिखते हैं? ओके, नोट डाउन कर लो, अच्छे से नोट्स बना लो। ओके चलो, सो, ये इंट्रोडक्शन लेक्चर था तो इसको ज्यादा बड़ा नहीं करते, ओके, इसको बहुत ज्यादा वास्ट नहीं करेंगे, छोटा सा ही रखेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसके बाद की कहानी, हम लोग वेलोसिटी ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव देखेंगे, हम लोग वेलोसिटी ऑफ ट्रांसवर्स वेव देखेंगे, हम लोग लैप्लास करेक्शन देखेंगे, फिर हम लोग डॉपलर इफेक्ट देखेंगे। ओके, छोटा सा टॉपिक है, हम लोग कंप्लीट कर देंगे, दो या तीन लेक्चर में हम लोग इसको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। क्लियर?
बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? चलो सो अगर वीडियो यहां तक देख लिया तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, यस और नो। चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर दबा देना, क्योंकि तुमको नोटिफिकेशन मिलना चाहिए। जैसे ही कोई नया वीडियो किसी नए स्टैंडर्ड का जा रहा है तो तुम्हारे पास नोटिफिकेशन पहुंचना चाहिए, उसके लिए बेल आइकन को जरूर दबा देना। ओके क्लियर, समझ में आ गया? अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आ, कमेंट कर लो, और नहीं तो मेरे को इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने इंस्टाग्राम का आईडी दिया हुआ है ऑलरेडी। समझ में आ गया सबको? चलो तो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.